नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है मनोज की फिल्मी दुनिया में। रात के अंधेरे में ट्रेन का वो डब्बा, गहरी नींद में सोई हुई मीना कुमारी, एक अजनबी सा चेहरा और वो खूबसूरत नोट। आपके पैर बहुत हसीन हैं, इन्हें जमीन पर मत उतारिएगा, मैले हो जाएंगे। कमाल अमरोही की क्लासिक कल्ट पाकीजा में दिवंगत राजकुमार का यह डायलॉग आज भी सबसे रोमांटिक लफ्जों में से एक है। राजकुमार ऐसे ही थे, बेजोड़, सबसे अलग। एक हीरो के तौर पर सुंदरता में भले ही वो किसी से मात खा जाएं, लेकिन स्वैग ऐसा कि हर कोई दीवाना हो जाए। राजकुमार का ये अंदाज पर्दे पर ही नहीं, असल जिंदगी में भी था। वो बेबाक थे। उनकी बातें थोड़ी अजीब लग सकती हैं, लेकिन वो बेजोड़ थे, यारों के यार। शायद ही किसी ने कभी कल्पना की होगी कि पुलिस का अफसर किसी दिन हिंदी सिनेमा पर ऐसी छाप छोड़ जाएगा। उसके जानी कहने के अंदाज से ही सिनेमा घरों में सीटियां गूंजने लगेंगी। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। राजकुमार का असली नाम कुलभूषण पंडित था। ब्रिटिश भारत के बलूचिस्तान में 8 अक्टूबर 1926 को वो कश्मीरी पंडित परिवार में पैदा हुए। 40 के दशक में मुंबई आए और फिर पुलिस में सब इंस्पेक्टर बने। राजकुमार की जिंदगी हर पहलू स्वैग और स्टाइल वाला रहा है। राजकुमार की डायलॉग डिलीवरी बेजोड़ थी। उनके बेटे पुरु राजकुमार कहते हैं, मेरे पिता की भाषा बहुत अच्छी थी। वो बलूचिस्तान के लोरलाई इलाके से थे और हिंदी के साथ ही उर्दू लिख और बोल सकते थे। मदर इंडिया, वक्त, हीर रांझा, सौदागर और तिरंगा जैसी 100 से ज़्यादा फिल्मों में उन्होंने अपनी छाप छोड़ी। वो पर्दे पर जितने दमदार थे, असल जिंदगी में उनकी पर्सनैलिटी उतनी ही विचित्र थी। उनका फैशन अजीबोगरीब था, बेबाक थे, कभी भी कुछ भी बोल सकते थे और इससे जुड़े कई किस्से भी हैं। हर बात कहने से पहले जानी कहना उनका स्टाइल था। पुरु राजकुमार ने एक पुराने इंटरव्यू में कहा था, मेरे पिता थोड़े मुंहफट और विचित्र जरूर थे, लेकिन वो कभी बोरिंग नहीं थे। राजकुमार की बेबाकी का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि मशहूर फिल्म मेकर प्रकाश मेहरा ने जब उन्हें जंजीर फिल्म ऑफर की तो राजकुमार ने मना करते हुए कहा, जानी हमें तुम्हारा चेहरा पसंद नहीं आया।
ऐसा ही एक किस्सा और है, जहां एक फिल्म मेकर उनके घर स्क्रिप्ट सुनाने पहुंचे तो लिविंग रूम में वो अपने कुत्ते के साथ आए। कहानी के बीच में दो बार कुत्ते ने भौंक दिया तो राजकुमार ने कहा, जानी तुम्हारी कहानी हमारे कुत्ते को भी पसंद नहीं आई, बस अब यहीं रुक जाओ। राजकुमार की बेबाकी का एक और किस्सा है, जहां वो सत्यम शिवम सुंदरम की रिलीज के बाद Zeenat Aman से मिले थे। ये कोई बॉलीवुड पार्टी थी। राजकुमार के हाथों में ड्रिंक थी और वो पाइप से कस लगा रहे थे। जीनत वहां पहुंची और कहा कि राज साहब, आपने मुझे देखा नहीं। इस पर राजकुमार ने जवाब दिया, हमने देखा, पर तुम्हारी फिल्म के बाद अब मैं तुम्हें कपड़ों में देखकर पहचान नहीं सकता, मेरे लिए मुश्किल है। राजकुमार के बारे में उनके बेटे ने कहा, पिताजी के लिए दुनिया की सबसे खूबसूरत महिला मेरी माँ थी। वो एक एयर होस्टेस थी और उनकी मुलाकात एक फ्लाइट में हुई थी। वहीं उनका प्यार परवान चढ़ा और उन्होंने शादी कर ली। मेरी माँ एंग्लो इंडियन थी। उनका असली नाम जेनिफर था। बाद में उनकी कुंडली के अनुसार उनका नाम बदलकर गायत्री रख दिया गया। हम सभी धर्मों में पले बड़े। हम चर्च, दरगाह, मंदिर हर जगह जाते थे और ये मेरे पिता की ही नसीहत थी। बात 1940 के दशक की है। राजकुमार तब पुलिस में थे। वो एक बार मेट्रो सिनेमा में फिल्म देखने गए, जहां निर्माता सोहराब मोदी ने उन्हें देखा और अपनी फिल्म ऑफर की, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। फिर आखिरकार उनके साथ नौशेरवान ए आदिल की। 1952 में रंगीली से डेब्यू करने वाले राजकुमार को मदर इंडिया, दिल अपना और प्रीत पराई और दिल एक मंदिर जैसी फिल्मों ने पॉपुलैरिटी दी, लेकिन 1965 में वक्त ने उन्हें स्टार बना दिया। राजकुमार पिता कैसे थे? इस सवाल के जवाब में पुरु राजकुमार कहते हैं, पापा कड़क थे, उन्हें अनुशासन पसंद था, लेकिन उन्होंने हमें कभी पढ़ाई में ए ग्रेड लाने का दबाव नहीं दिया, बल्कि वो हमें दूसरी एक्टिविटीज़, पेंटिंग, गोल्फ खेलने के लिए प्रेरित करते थे। मेरी उनके साथ बेतुकी बहसें होती थी। वो थोड़ा गुस्सा करते थे, लेकिन नरम दिल थे। जब वो मुझे अमेरिका में कॉलेज छोड़ने आए तो रोने लगे। मैं दंग था, क्योंकि उन्हें ऐसे किसी ने नहीं देखा था। राजकुमार का अपना एक रुआब था। वो पर्दे पर कभी विलन से पिटते नहीं थे। डायरेक्टर से कहते थे कि वो हीरो हैं। फिल्मी घराने के लोग कहते हैं कि उस दौर में राजकुमार की गिनती सच्चे दोस्त के तौर पर होती थी। खाने पीने के शौकीन थे। दिन की शुरुआत कश्मीरी कहवा से करते थे।
रोगन जोश, चमन पनीर बैगन और कसूरी मेथी बहुत उन्हें पसंद था। उन्हें कॉन्टिनेंटल खाना भी पसंद था। कभी कभी वो खुद भी खाना बनाते थे। गोल्फ खेलते थे और फिटनेस पर ध्यान देते थे। घुड़सवारी भी करते थे। राजकुमार को फैशन में भी दिलचस्पी थी, लेकिन वो इसके शिकार नहीं थे। वो कुर्ता पायजामा, शर्ट और ट्राउज़र और खड़ाऊ पहनना पसंद करते थे। उनका फैशन सेंस भी अजीब था। एक बार उनके घर पर्दे का कपड़ा आया। उन्होंने एक हफ्ते बाद उस कपड़े से शर्ट बनवा ली। वो पाइप पीने के भी शौकीन थे और उनके पास इसका एक बड़ा कलेक्शन था। वो कैट आई सनग्लासेस पहनते थे। लग्जरी कार का शौक था। उनके पास सेवरले, मर्सिडीज, वॉक्सवैगन और विली की जीप थी। तो दोस्तों, मैं अपना वीडियो यहीं समाप्त करता हूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को tata bye bye, take care.